अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम आप लोगों के साथ आलू मटर पुलाव की रेसिपी शेयर करेंगे, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और ठंडियों में ये रेसिपी बहुत ज़्यादा बनती है। बहुत जल्दी और बहुत आसानी से बन जाने वाले ये पुलाव किसी बिरयानी से कम नहीं होते, अगर ये गर्मा गर्म आपको मिल जाए। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। हमारी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर दिया करें और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इस पुलाव को बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो मटर को छील लिया था, एक गाजर है और दो आलू हैं, कट कर लिया है इसे हमने। प्रेशर कुकर में बनाएँगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर आधा कप ऑयल गरम करेंगे। दो तेज़पत्ता है, आधा चम्मच ज़ीरा है, तीन लौंग है, काली मिर्च है और एक बड़ी इलायची है। इन सभी को थोड़ी देर हम पका लेंगे दस सेकंड, फिर इसमें हम दो प्याज डाल देंगे। प्याज को आप स्लाइस में काटें तो बहुत अच्छे से और जल्दी से ये फ्राई हो जाती हैं। प्याज जैसे ही फ्राई हो गई, इसमें हम एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इनको भी अच्छे से पका लेंगे। दो तीन मिनट लगेंगे इनको पकने में। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे 250 ग्राम तीन टमाटर हैं, चार पाँच हरी मिर्च है। साथ ही इसमें हम डेढ़ चम्मच नमक डाल देंगे अपने चावल के हिसाब से और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। टमाटर थोड़ी देर पक जाए इसलिए इसे हम कवर कर देंगे दो तीन मिनट के लिए। तो ये देखिए टमाटर हमारे यहाँ पर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम तीन चार हरी मिर्च क्रश करके डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा सा जायका आएगा पुलाव में और हमें लाल मिर्च कम यूज़ करनी पड़ेगी। अब मसाले देख लेते हैं। एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, एक टी चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ है, सभी कुछ टीस्पून से लिया गया है। अब इन सभी को डाल देंगे इसमें हम और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले गैस की फ्लेम एकदम लो रखना है, वरना मसाले जलने लगेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, अच्छे से मसाले की भुनाई हो जाएगी। तो मसाले को हम चलाते हुए भून लेंगे और इसे दो तीन मिनट के लिए कवर भी कर देंगे। तो ये देखिए, मसाले बहुत अच्छे से भुन चुके हैं हमारे, क्योंकि टमाटर हमने पहले से ही पका दिया था तो ये सूखे मसाले जल्दी ही भुन जाते हैं। अब इसमें हम सब्जियाँ ऐड कर देंगे। आप इसमें गोभी भी शामिल कर सकते हैं, जो भी सब्जियाँ आपको पसंद हो। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें आप बीन्स भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से फ्राई करेंगे तीन चार मिनट तक, फिर इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी हमने अपने चावल के मुताबिक लिया है। अभी हम आगे चल के आपको बताते हैं कितना चावल है तो कितना पानी डालना है। हरी धनिया डाल देंगे और ये बड़ा नींबू था तो हमने आधा डाल दिया है। नींबू से चावल हमारे खिले खिले से बनेंगे। तो ये यहाँ पर हमने लिया है आधा किलो बासमती टूटे हुए चावल हैं ये, जो हम डेली यूज़ करते हैं वही चावल है। और हम इस चावल से जब ऐसे पुलाव बनाते हैं कभी कभी तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
तो आपको भी ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रेगुलर जो चावल आप यूज़ करते हैं, उसी को इस्तेमाल कर लें इस पुलाव में, बहुत ही अच्छे बनते हैं। क्योंकि हम आपको बता दे रहे हैं कि ये टाइम पास रेसिपी है और एक आलसी रेसिपी है। जब आपको खाना बनाने का मन न करे, आलस आता है तो ऐसा पुलाव बनाएँ, घर वाले भी खुश हो जाएँगे। बच्चे तो इसे खाकर बेहद खुश हो जाते हैं। अब प्रेशर कुकर की लीड लगा देंगे। एक सीटी आएगी तो गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, पाँच छः मिनट लो फ्लेम पर रखेंगे। फिर जब इसका प्रेशर निकल जाए तभी हम इसको खोलेंगे। खुद से इसका प्रेशर निकलने देंगे। तो ये देखिए, जब इसका प्रेशर निकल गया है तो हमने इसे चेक किया।
बिल्कुल परफेक्ट
खिले खिले से चावल बने हैं। तीन कप चावल में हमने यहाँ पर साढ़े चार कप पानी डाला है। अगर आप पतीले में बना रहे हैं तो पाँच कप पानी डालें। चावल पुराने होते हैं तो ज़्यादा पानी सोखते हैं। आप जिस भी बर्तन में चावल बना रहे हैं, ये चेक करें कि चावल से एक इंच ऊपर हो पानी बस, और परफेक्ट चावल आपके भी बन जाएँगे एकदम खिले खिले से। तो यहाँ पर रेडी हो चुके हैं हमारे बहुत ही मज़ेदार से पुलाव गर्मा गर्म। इसे आप सर्व कीजिए चटनी के साथ या रायते के साथ। बहुत ही इजी क्विक रेसिपी है, जब भी खाना बनाने का मन ना करे, आलस आए तो इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, इसलिए मैं इसको आलसी पुलाव कहती हूँ। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।